अस्लाम अलेकुम बहुत मुबारक बाद एक बेहतरीन मुशारे के लिए इस पूरी कमेटी को बहुत अच्छा मुशारा चल रहा ये शोला साब पढ़ रहे थे मैं सोच रहा था कि मुसलसल उन्हें देर तक सोना जाए क्योंकि मैं तो जवान हूँ अगले साल भी आ सकता हूँ वो बेचारे बुजर्ग आदमी है और बुजर्गों का कोई भरोसा नहीं अगले साल वो आए या उनकी खबर आए तो मैं तो दुआ कर रहा था कि उन्हें देर तक सुना जाए लेकिन बहुत अच्छा पढ़के गए वो बहुत मुबारक बाद खासतोर से गुफरान साब को शकेप साब को इफ्तिखार भाई को पूरी कमेटी को बहुत मुबारक बाद चार मिस्रों से अपनी बात की शुरुआत करता हूँ जिन चीजों के लिए या तो बहुत बदनाम हूँ या बहुत मशूर हूँ कोशिश करता हूँ कि उस सबसे आपको रूबरू करवाऊं चार मिस्रे पढ़ता हूँ दौाय मांगता हूँ आप सबसे एक आवाज आई है अभी कि कानून ने हाथ बांध रखे हैं वरना न जाने कितनी गर्दने काट दी जाती है इससे एक बात तो साबित हो गई कि दुनिया कितना ही चिला-चिला के कहे कि योग करने से दिमाग ठंडा रहता है लेकिन ये बात सच साबित नहीं हुई खुदी बंदे ने जूटी साबित कर दी इस बात को मैं चार मिस्रे पढ़ता हूँ मैं नाम नहीं लूँगा नहीं आप जान जाएंगे कि मैं हरिद्वार वाले बाबा की बात कर रहा हूँ थोड़ा सा फालियूम बढ़ा है इसका जो नफरत के सबब उठी थी वो ललकार किसकी थी यहां से लेकर के वहां तक जो नफरत के सबब उठी थी वो ललकार किसकी थी अमारे खून को प्यासी थी वो तलवार किसकी थी हमारे खून को प्यासी थी वो तलवार किसकी थी हमारी गर्दने मत काटिये बस ये बता दीजे हमारी गर्दने मत काटिये बस ये बता दीजे जिसे तुम पहन कर भागे थे वो सलवार किसपी थी वो बहुत बाद शुक्रिया बहुत अच्छा सुन रहे हां दुबभारा पढ़ो जो नफरत के सबब उठी थी वो ललकार किसकी थी हमारे खून को प्यासी थी वो तलवार किसकी थी हमारी गर्दने मत काटिये बस ये बता दीजे जिसे तुम पहन कर भागे थे वो सलवार किसकी थी जिसे तुम पहन कर भागे थे वो सलवार किसकी थी यह कैसी जंग है जिसमें खसारा ही खसारा है यह कैसी जंग है जिसमें खसारा ही खसारा है मैं जिस सूबे से आता हूं साब मेरी आँखों में जियावलहक है मेरी आँखों में नई नई एक लाश है तन्जील एहमत की मैं चार मिस्रे पढ़ता हूँ जांच में लगे वे हैं लोग लेकिन उसके पीछे का जो सच है मैं चार मिस्रों में पिरोने की कोशिश करता हूँ मुझको जालिम का तरफदार नहीं लिख सकते कम से कम वो मुझे लाचार नहीं लिख सकते जहां हथेली पे लिए बोल रहा हूँ जो सच उसको इस देश के अखबार नहीं लिख सकते उसको इस देश के अखबार नहीं लिख सकते मैं हिम्मत करता हूँ सच बोलने की और आप से दुआइं मांगता हूँ ये कैसी जंग है जिसमें खसारा ही खसारा है तुमारा कुछ नहीं जो है हमारा ही हमारा है जिन्होंने करकरे है मन्तजी को मार डाला था उन्हीं लोगों ने ही तन्जील एहमद को भी मारा है उन्हीं लोगों ने ही तन्जील एहमद को भी मारा है और भला इंसान क्या कोई परिंदा तक नहीं मरता मेरी आखों में रोती हुई बिहार की वो बेटी है जो अपने शोहर की लाश से लिपट करके प्रताब गड़ में रोते रोते ये कह रही थी कि नहीं हकूमत अगर थोड़ा सा सही होती तो ऐसे मनजर ना आते मैं चार मिसरे पड़ता हूँ ये सच है कि मेरे कांधों पे अश्भारती जैसे अवार्ट का बोज है लेकिन ये भी सच है साब कि मैं बच्पन से सुनता आ रहा हूँ कि अवार्ट तो सिर्फ दरबारों के चक्कर लगाने से मिलते हैं पहली बात ये ये बात महसूस करी है कि अवाम का दर्द गाने से भी अवार्ट मिल सकता है तो मैं कोशिश करता हूँ अपने उस तेवर को बरकरार रखने के के भला इंसान क्या कोई परिंदा तक नहीं मरता कोई जांबाज फिर बे मौत यूँ नाहक नहीं मरता सियासत अपने तेवर सक्त कर लेती तो ये तैथा हमारे घर नहीं जलते जियाउल हक नहीं मरता हमारे घर नहीं जलते जियाउल हक नहीं मरता हमारे घर नहीं जलते, जियावुलहक्त मरता है, बहुत अच्छा सुनहें, आप बहुत प्यारा मुशारह हो रहा है, जिस शिद्दत से आप दुआ दे रहे हैं, दाद दे रहें, इसी तरह से दाद देते और कोशिश करता हूँ कि आपको उन सारी चीजों से जोड सकूँ जो आपकी आँखों में है आपके दिल में है आपके अहसास में है कि था शेहन शाह को गरूर बहुत यह बिहार मेरी आँखों के सामने बैठा है साब यह अजीब सा सूबा है अपने आप में बड़ा अनूठ यहां के बच्चे, यहां की बच्चियां सब अलगी मूट के लोग हैं साथ, वो पिछले दिनों एक बिहार का लड़का एक लड़की के साथ नदी के किनारे चांदनी रात में बड़े रोमांटिक मूट में बैठा हुआ था, लड़की ने उसके सीने पे हलके से हाथ रखके क अगर उन्होंने खेनी पे पेन लगाने की कोशिस की तो वर्ड़वार हो जाएगा, यह बिहार है साथ, मैं इस बिहार की तमाम जो खुबसूरती है उसको सलाम करते वे मिसरे पढ़ता हूँ, एक नाम आएगा वो भी बिहार से जुड़ा है, तो आइना दिखा रहा है बिह गुरूर तोड़ दिया, रब ने उसका गुरूर तोड़ दिया, कल थी जो छप्पनिंच की छाती, एक नहया ने सब सिकोड दिया, एक नहया ने सब सिकोड दिया, बहाँ शुक्रिया, मैं कोशिश कर रहा हूँ कि दुबारा के बजाए ज्यादा सुनाओं, कई लोग ऐसे हैं जो सप्लिमेंटरी से पास हुए हैं उन्हें बिना दुबारा के समझ में नहीं आता, लेकिन उनका हुक्म है तो मानना भी पड़ेगा क्योंकि इधर वो लोग बैठे हैं जिनसे पेमेंट भी लेना है, गुफरान भाई बैटे हैं, मुझे तीन बार उन्होंने बताया कि इम्रान भाई मैं मार्केटिंग से जुड़ा हूँ आदमी हूँ, तो मुझे एक चीज यादा ही कि एक बार हम और गुफरान भाई ट्रेन में सफर कर रहे थे सहाब, तीन लड़कियां नीचे बैटके बात कर रहे थी शादी के सिलसिले में, आप इससे बिलकुल अंदाजा मत लगाएगा कि मेरा निशाना उन पर है, शादी के सिलसिले में बात हो रहे थी एक लड़की से दूसरी लड़की ने कहा कि तुम्हें कैसा शोहर चाहिए, उसने कहा करोणपती हो तो कर लूँगी ठीक रहेगा, तो दूसरी ने कहा अगर करोणपती ना मिला तो, बोली पचास-पचास लाग के दो कर लूँगी, दूसरी लड़की ने उस दूसरी वाली से कहा कि तुम्हें कैसा चाहिए, बोली मुझे भी करोणपती चाहिए बोले करोणपती ना मिला तो तो बोली कुछ नहीं पचीस पचीस के चार कर लूँगी तीसरे से कहा गया तुम्हें कैसा चाहिए करोणपती करोणपती ना मिला तो 50-50 लाग के, अगर 50-50 लाग वाला ना मिला तो, 25-50 के, 25-50 के ना मिला तो, बोली, दद-दस लाग के दस कर लूँगी, गुफरान भैई उपर वाली सीट पे थे, वोट कर नीचे आये, बोले, बहन जी जब रेट 1 लाग तक आजाए, तो मुझे भी खबर कर दीजगा, मैं भी लिस्ट में हूँ तो इन्हें बड़ी मुबारक बात, अलाम्दुला, अल्ला जल्दी से लेकिन, देखिए और किसे, नदीम भाई आपको कोई हक नहीं है कोई शाध्य शुदा, उनके बारे में नहीं बात कर सकता सिर्फ मैं कर सकता हूँ, क्योंकि हमारा और उनका दर देखी है इसलिए कोई शाध्य शुदा, उनके कुवारेपन पर कमेंड नहीं कर सकता उसी तरह से, जिस तरह से अडल बिहारी जी मतलब और बाकी लोगों पर कमेंड नहीं कर सकते मायावत्ती जी का नाम ले लूँ लेकिन वापस लौट के उत्तर प्रदेश आना है ना इसलिए मैं बढ़ता हूँ था शेहन शाह को गुरूर बहुत रब ने उसका गुरूर तोड़ दिया कल थी जो छपन इंच की जाती एक कनहिया ने सब सिकोड दिया और बिहार वालों आपको एक और चीज के लिए आपका शुक्रिया दखरता हूँ आपने मुशारा करा के कई शायरों के घरों में पैसे दिये है इसके लिए तो शुक्रिया है ही लेकिन एक चीज के लिए खास तोर पे आपका शुक्रिया कि आपने बिहार में फासिस्ट ताकतों को हरा करके हमारे उत्तरप्रदेश को जलने से बचाया है वरना जो दिवाली गुजरी थी साहब जो दिवाली गुजरी थी वो पटाखों से नहीं कि हमारे जलते वे घरों से मंति यह बहुत बड़ा सच है मैं चार मिस्रे पढ़ता हूँ कुछ सिंबल गढ़े गए थे आपके यहां इलेक्शन में कुछ प्रतीक बनाए गए थे मैं उन्हीं प्रतीकों को इस्तेमाल करते वे चार मिस्रे पढ़ता हूँ के दूधने चाय को हरा डाला मुझे ऐसा न लगे कि आपका जोश कम पड़ गया है वो साड़े आठ नौ बजे तो जोश था वही समझ में आना चाहिए यहां से वहां तक के दूधने चाय को हरा डाला सचने अन्याए को हरा डाला कर दिया यह बिहार ने साबित अब यहां से वहां तक है के खात को कसम कर दिया यह बिहार ने साबित भैस ने गाए को हरा डाला भैस ने गाए को हरा डाला भैस ने गाए को हरा डाला बहुत अच्छा सुन रहे हैं साथ वही आवाज चीन की चटाईयां बेची जानी थी तो एक योग दिवस का नाटक खड़ा कर दिया गया ताकि चीन के साथ कारोबार बढ़ा किया जा सके चीन के कारोबारियों को फाइदा पहुचाया जा सके कितने भोले तरीके से देश की जंता को लूटा जा रहा है मैं चार मिस्रे पढ़ता हूँ वही जो ये कह रहे हैं कि हाथ बंधे हैं पिछले दुन उनने कहा कि जो जय नहीं बोलेगा मैं गरदन काट दूँगा तो उनके पिये ने कहा कि बाबा जी अपना तेल और शेंपू का भी बिजनेस है गरदन कटी तो फिर तेल और शेंपू कैसे बिकेगा तब उनको याद आया कि हाँ यार बात तो सही है मैं मिस्रे पढ़ता हूँ कि चढ़ते सूरज को नमसकार न कर उसकी तस्वी ही पढ़के देख कभी योग का नाम भूल जाएगा मेरा इमान कहता है ये कि योग का नाम भूल जाएगा बस तरावी ही पढ़के देख कभी और पहले आता था अब नहीं आता खामियां हमारी भी हैं साहब आपने किरेबान में मैं मिस्रे पढ़ता हूं और द्वाइं मांगता हूं आपसे कांपती है जमी गुनाहों से जल्जला बेसबब नहीं आता जल्जला बेसबब नहीं आता यह जो खुदरत की मार है यह जो अल्ला की मार है इसे हम समझें न समझें लेकिन इस देश की सियासत का एक ऐसा चेहरा है जो समझ रहा है और जो बिहार से भी जुड़ा हुआ हुआ है बिहार से उसके साथ एक बड़ी ख़बर जुड़ी हुए मैं चार मिसरे में पिरोता हूँ, मेरी अगली सफों में जो कुछ बड़े बुजर्ग बैठे हैं, इनकी पेशानी की जुर्यों में उन दर्द को मैंने महसूस किया है, मैं पढ़ता हूँ और दौाय मांगता हूँ आपसे, के तेरी शोला बयानी से, जियादा कौन समझेगा लहू का रंग पानी से, जियादा कौन समझेगा लहू का रंग पानी से, जियादा कौन समझेगा आज ये खुद्रत की लाठी में कहां आवाज होती है ये बातें आडवानी से जियादा कौन समझेगा ये बातें आडवानी से जियादा कौन समझेगा करोते हैं अच्छा लगता है कि उनके सीने में मां के लिए मुखबत है लेकिन आदर्णी ये प्रधार मंत्री जी देश में माएं और भी हैं मैं चार मिस्रे पढ़ता हूं अगर सचे लगें तो आपसे द्वाएं मांगता हूं कि फजा में उड़ रहे जहरीले जुगनू क्य जरा सुनके बताईए बड़े हंगामों में पढ़ने का आदी हूं आप उसी तरह से सुन लेंगे तो इंशाल्ला कलेजा आपकी हथेली पे रखके जाओंगा है ये वादा करता हूं आपसे के फजा में उड़ रहे जहरीले जुगनू क्यों नहीं दिखते किसी भी हाद से के सारे पहलू क्यों नहीं दिखते यहां से वहां तक जो मा को याद कर परदेस में आशू बहाता है उसे अखलाक की अमी के आशू क्यों नहीं दिखते उसे अखलाक की अमी के आशू क्यों नहीं दिखते फजा में उड़ रहे जहरीले जुगनू क्यूं नहीं दिखते किसी भी हादसे के सारे पहलू क्यूं नहीं दिखते जो मां को याद कर परदेस में आंसू बहाता है उसे अखलाक की अमी के आंसू क्यूं नहीं दिखते ने ने ठेकेदार निकलाएं हैं साहब आपके आँ भी एक हैं आज तो राजबबर साहब ने बड़ा जबरदस्त बयान दिया सल्यूट उन्हें उन्होंने कहा कि इनका इलाज पागल खाने में कराया जा जो खर्चा आएगा मैं देने को तयार हूँ मैं नाम नहीं लूँगा नहीं आपके आँजो बड़बोले साहब हैं आप समझ जाएंगे कि मैं सिंग साहब की बात कर रहा हूँ मैं चार मिस्रे पढ़ता हूँ अब वो तैं करेंगे कि कितना करो क्या करो क्या पहनो वो सब तैं करेंगे मैं चार मिस्रे पढ़ता हूँ के तेरी मर्जि हैं जो चाहें तू मेरे यार पैडा कर वो भीहार के लोगों को पताएंगे के यह करो जहांका बच्चा-बच्चा पेट से सी कियाता है कि क्या करना है ने हरे को पताएंगे क्लास में है लेकिन इतना शैतान है इतना शैतान है कि क्या करूँ परिशान हो गया हूँ बाप ने का क्या हुआ बोले ऐसी तस्वीरे बनाता है जिन्दा लगती है वो आज उसने जमीन पर हजार की नोट बना दी उसे उठाने का चक्कर मेरे नाखून तूट गए नोट नही हाँ मैं ये है विहार साथ उस विहार को सलाम करते वे हम इसरे बढ़ता हूँ मैं के तेरी मर्जी है जो चाहे तू मेरे यार पैदा कर भले ही चाहे वाला या के चोकीदार पैदा कर भले ही बड़ी है रत है वो खुद एक भी पैदा न कर पाए बड़ी है रत है वो खुद एक भी पैदा न कर पाए जो हर भाशन में कहते हैं के बच्चे चार पैदा कर जो हर भाशन में कहते हैं के बच्चे चार पैदा कर और मुहबत भाई चारे के दिवाने दिन ही लोटा दो 9000 करोन ले करके एरपोर्ट से चला गया मोटा तगड़ा असामी जिस एरपोर्ट से सिक्योर्टी चेक कि बिना सहमती के कमला पसंद की पुडिया नहीं निकल सकती वहां से विजय माल्या फरार हो गया साब और उसके जाने के कुछी दिन बाद 3 रुपे, 4 रुपे पेट्रोल और डीजल महंगा हो गया लोगों ने का इमरान साब ये कौन सा टेक्स है मैंने का ये विजय माल्या टेक्स है हमसे आपसे वसूला जाएगा तब मैं मिसरे पढ़ता हूँ साब और दुआएं मांगता हूँ के मुहबत भाई चारे के दिवाने दिन ही लोटा दो वो सस्ती दाल सबजी के सुहाने दिन ही लोटा दो वो सस्ती दाल सबजी के सुहाने दिन ही लोटा दो ये अच्छे दिन तो अंबानी अडानी को मुबारक हो सहमत हो तो मुहर लगाएगा मेरी बात पे ये अच्छे दिन तो अंबानी अडानी को मुबारक हो हमें ऐसा गरोव साहब पुराने दिन ही लोटा दो हमें ऐसा गरोव साहब पुराने दिन ही लोटा दो आखरी चार मिसुरे पड़ता हूं इस तसल्सुर के, मैं जिस जिले से आता हूं उसके पडोस में एक सांसद हैं साब, बिलकुल सटेवे जिले से, उन्हें हर दिन मूँ से उल्टी करने की आदत है, वो उल्टी इसलिए करते हैं, ताकि अखबारों पे बिखर सके, अखबारो मदरसों में ऐसे, मदरसों में वैसे, मदरसों से ये निकलते हैं, वो निकलते हैं, मैं एक जिम्मेदार शहरी हिंदुस्तान का, अपने वतन के सम्विधान में पूरी आस्था रखने वाला, तमाम जिम्मेदारियों के साथ चार मिसुरे पड़ता है, उनसे कहता है कि साब तो सियासत ने हक दिया है, आप कुछ भी बोलें, लेकिन हमें जिस चीज पर नाज है, हमें जिस चीज पर फखर है, मैं चार मिसरे में उसे पिरोता हूँ, के नहीं ऐसा नहीं है कल्या, परसों से नहीं निकले, कई अर्मान है दिल में, जो बरसों से नहीं निकले, कई अर्मान है दिल में, जो बरसों से नहीं निकले, हो असा राम नित्यानंद या के पाल बाबा हो, अब सच्छे मिसरे हों, तो अब तक जिन्होंने दाद नहीं थी, उनकी पर दुआएं मांगता हूँ, ओ असा राम नित्यानंद या के पाल बाबा हो, खुदा का शुक्र है ये सब मदरसों से नहीं निकले, खुदा का शुक्र है ये सब के नहीं, ऐसा नहीं है कल्या, परसों से नहीं निकले, और कुछ लोग तो अलाम नदीम भाई, इस तरह से नीचे बैठके हुक्म देते हैं, जैसे जिल्ले इलाही अनारकली को हुक्म दे रहे हूँ, कि दुबारा तुरंद पढ़ा जाए, अलाम जो भी हो, यहां आके तो वो एहसास शेहन शाही वाला आही जाता है, और अलाह करे यह बचा रहे, यही आपकी विरासत है, यही आपकी पूंजी है, इसे सम्हाल के रखिएगा, नहीं ऐसा नहीं है कल्या परसों से नहीं निकले, कई अर्मान है दिल में जो बरसों से नहीं निकले, ओ असाराम नित्यानंद यागे पाल बाबा हो, खुदा का शुक्र है यह सब मदरसों से नहीं, निकले, खुदा का शुक्र है यह सब, और यह किसने कह दिया तुम से, के इनका बम से रिश्टा है, यह किसने कह दिया तुम से, के इनका बम से रिश्टा है, बहुत है, जखम सीने में फक्त मरहम से रिष्टा है बहुत है जखम सीने में फक्त मरहम से रिष्टा है वो तुम हो जो तिजारत करते हो बारूद की साहब ये हैं इमान वाले इनका बस जमजम से रिष्टा है ये हैं इमान वाले इनका बस जमजम से रिष्टा है और चीख चीख कर पूरी जिम्मेदारी से इमरान कहता है ना बंगला देश पाकिस्तान और ना चीन वाले हैं वतन से प्यार है इमान हम उस दीन वाले हैं वतन से प्यार है इमान मैं आज जिस मुशायरे में आकर के अपने आपको और भी गौरवानवित महसूस कर रहा हूँ क्योंकि मुशायरे की शुरुआत में जो एक लमहा यहां पे गुजरा है साब वो नफरतों की बातें करने वाले हिंदुस्तान के तमाम सियासी चेहरों के मुँपे तमाचा है मैं देख रहा था मैं खड़ा था पीछे के बुरका पहने हुई अलहम्दुल्ला हिजाब में हमारी बच्चियां खड़ी हो करके रास्ट्रगान गा रही है पूरा मजमा खड़ा है इससे बड़ा हिंदुस्तान क्या हो सकता है हम साथ समंदर पार वतन की शमा जलाए बैठे हैं हम साथ समंदर पार वतन की शमा जलाए बैठे हैं और आप हमारी नसलों पर इलजाम लगाए बैठे हैं हम वो खुर्बानी देने वाले लोग हैं मैं पढ़ता हूँ और दुआएं मांगता हूँ आपसे के न बंगलादेश पाकिस्तान और न चीन वाले हैं वतन से प्यार है इमान हम उस दीन वाले हैं हमारे तार को मत जोड़िये या सीन भटकल से हम ऐसे लोग हैं जो सूरे या सीन वाले हैं हम ऐसे लोग हैं जो सूरे या सीन वाले हैं हम ऐसे लोग हैं जो सूरे या सीन वाले हैं चैर मिस्त्रे मुझे और याद अगये तो मेरा मन कर रहा है मैं पढ़दूं पढ़दूं पढ़ए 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 कि चीक आने तक पर ट्वीट आता है आशा भोशले के बेटे के बड़े तक की ट्वीट आती है अफगानिस्तान के प्रधान मंतरी को 42 दिन पहले जनम दिन की मुबारक बात देने की ट्वीट आती है अफगान लेकिन उन्हें दिल्ली से 40 किलो मेटर दूर एक लाश नहीं दिखती एक रोती भी बेटी नहीं दिखती एक मान पीए के शासनकाल में जितने सैनिक नहीं मारे गए थे, पिछले अठारा महीने में उससे ज्यादा सैनिक मारे गए हैं, सब चुप हैं, सब खामोश हैं, अजब सी बेहिसी है, उनका दामन नम नहीं होता, अजब सी बेहिसी है उनका दामन नम नहीं होता कि उनके भेकने का सिलसिला भी कम नहीं होता कि उनके भेकने का सिलसिला भी कम नहीं होता जो कल तक कुत्ते के पिलों का भी मातम मनाते थे उन्हें अब सैनिकों की मौत का भी गम नहीं होता उन्हें अब सैनिकों की मौत का भी घम नहीं होता मैं चार मिस्रे पढ़ रहा हूँ नाश्ता काबूल में हो रहा है साब लंच लाहोर में हो रहा है देश तो सिर्फ खाली होने के लिए आ रहे हैं उसके बाद फिर किसी सफर पर निकल जा रहे हैं मैं पढ़ता हूँ और अब द्वाएं मांगता हूँ आपसे के शहीदों का लहू बे आबरू करके चले आए शहीद है म्राज की रूह जहां भी हो उसको सल्यूट करते हुए चार मिस्रे पढ़ता हूँ साब आपको याद होगा दस दिन संसद ये कहके नहीं चलने दी गई थी कि जब तक एक सर के बदले दस सर नहीं आएगा संसद नहीं चलेगी संसद नहीं चलेगी साहब गए वापस आगए बिन बुलाए गए मैं मिस्रे पढ़ता हूँ के शहीदों का लहू बे आवरू करके चले आए पुराने जखम थे उन पर रफू करके चले आए पुराने जखम थे उन पर रफू करके चले आए हमें उमीद थी वो कुछ कटे सर लेके लोटेंगे अब दुआएं दे के मुहर लगाना मेरी बात पे बहुत कड़वा सच बोल रहा हूं हमें उमीद थी वो कुछ कटे सर लेके लोटेंगे मगर साहब गए तो पाउ छू करके चले आए मगर साहब जू करके चले आए कैसा कैसा मन्जर देख रही है हमारी आखे एक वर्दी है जिसकी बोली लग रही है तो वो वर्दी निलामी में चार करोन से ज़्यादा में बिक रही है कुछ तथा कथित दलाल बोली चार करोण से ज्यादा में लगा रहे हैं लेकिन हमारी आखे बेशरमी का ऐसा मनजर भी देख रही है मेरे हिंदोस्तान वालों कि 36 गड़ में मारे गए सैनिकों की वर्दियां तीन दिन तक कूड़े के धेर में पड़ी रहे हैं कोई ट्वीट नहीं आ रहा है, कोई पूछने वाला नहीं है किस से बात करूँ, किस के सामने अपना दर्द रोओ कभी-कभी लगता है उसी ब्यापारी से बात करूँ जिसने चार करोण से ज्यादा में बोली लगा करके वो उतरन खरीदी थी एक शक्स की मैं चार मिस्रे पढ़ रहा हूँ, उससे बात करता हूँ कि बुढ़ापा क्या खरीदा है जवां मर्दी खरीदो तुम पहले शहीद ब्रिगेडिय रुस्मान से ले करके सियाचिन में बर्फ की चादर ओड़कर सोय हुए मुश्ताक अहमत से ले करके तंजील एहमत तक, अगर इमरान के मिस्रे सच्चे हो, तो मुहर लगाकर के इसे और सच्चा बना देना के बुढ़ापा क्या खरीदा है जवां मर्दी खरीदो तुम वतन के चाहने वालों की हमदर्दी खरीदो तुम सियासी शाक्स की उतरन को लेने से तो बेहतर है दिल में हिंदुस्तान हिलो रे मारे तो एक एक शक्स की दुआई उठे सियासी शाक्स की उतरन को लेने से तो बेहतर है वतन पर मरने वाले शाक्स की वर्दी खरीदो तुम वतन पर मरने वाले शाक्स की वर्दी खरीदो तुम और सच में आखरी चार मिस्रे ने ऐसा करना पड़ता है ऐसा करना पड़ता है साब वरना सिलसिला ये तूटे ना हमारी आदत है हम शायरों की वो पिछले दिनों मेरे इलहाबाद में बस कंड़क्टर की शादी हुए तो सुहाक की सेच पे बीबी से बैटके बोला कि बहन जी जरा और सर को दो सवारियां और बैठेंगी तो ये जो आदते हैं साब वो जल्दी हम लोगों की जाती नहीं है ऐसा हमें करना पड़ता है हम ऐसा ना करें तो आप भी उप जाए और हम भी उप जाए अच्छा है लेकिन जो हमारे दर्द हैं वो भी शास्वत हैं वो भी सचे हैं मैं पढ़ता हूं और दौाएं मांगता हूं आपसे ये जो भी बच्चा रो रहा है अगर भाबी जी से गुजारिश करूंगा कि अगर चुप हो सके तो चुप करा लें हाला कि बच्चों को हुआ है मांगता हूं कि किसी भी मौलवी से या कि साधू से न छूटेगा मेरा बहुत प्यारा दोस्त मेरे साथ सफर किया है जिसने बहुत सारा रह्मान यहां बैठा हुआ है मैं उसको भी आद करते हैं मिसरे पढ़ता हूं कई साल बाद उससे मुलाकात हुई तो यहां आ मौलवी से या कि साधू से न छूटेगा मदारी के किसी करतब से जादू से न छूटेगा मदारी के किसी करतब से जादू से न छूटेगा सफाई कर रहे हो तो जरा दामन की भी कर लो हमारे खून का धबा है जाड़ू से न छूटेगा हमारे खून का धबा है जाड़ू से न छूटेगा और मुहबत तेरी कश्ती के खेवईया से लड़ाई है वो आजादी के नारों के गवईया से लड़ाई है हमारे मुल्क की गदी पे ये जो कंस बैठे है इन ही कंसों की कल युग के कनहया से लड़ाई है सबसे पहले कि मैं इम्रान मेरे बेटे के बराबर इसकी बेबागी पर उसको गले लगाना चाहता हूं इन में बड़ी बेबागी है और मैं एक बात कहना चाहता हूं कि मैं दुआ करता हूं कि हर गर में एक ऐसा बेबाग बेटा पैदा हो और अगर एक दरजन भी मिल जाए तो हम कईयों की काया पलट सकते हैं कईयों को सुधार के रख सकते हैं मैं मैं अलफा बहुत तोल-मॉलग कर सिमाल कर रहा हूं कि मैं बदू का मैं बडू का मदू का मुसाफिर हूँ यही पैछाने जहां से भी गुजरता हूँ सलीका छोड़ जाता हूँ और इनके लिए एक दुआ कर रहा हूँ या इलाही और इनके होस्लों को कर बुलत रहती दुनिया तक रहे हैं ये कामियाब और सरबुलत और एक बात पहरा हूँ हमारे अजीम भी यहां पर रहें एक कॉलेज बना रहे हैं तालीम का काम बहुत है मैं आप लोगों को बता हूँ जो कुछ हमारे मुल्क पे हो रहा है इन सब का तोड़ जो वो तालीम है अगर हम तालीम को अगे बढ़ा दें तो सभी बुरायों को कहले कुछ कहले आप यकिन जानिये कि आज इतना मुतसर हुआ हूँ मैं मेरे ख्याल से राकिब भाई इस बात की गवा है कि आज से 6 मेने पहले सब से पहले इमरान भाई की नाम की तज्विस मैंने की दी आरे महबधा आफ तो वो हो ना पाया जब लेकिन आज जो हो रहा ह बस एक मैं ये कह सकता हूं कि दोहा ने इससे पहले ऐसा मुशारा नहीं देखा है और हम इंशाला जरूर कोशिश करेंगे इमरान भाई के साथ खंदे से खंदा मिलाके जो एक नेक काम करने जा रहे है कॉलेज की तामिर हम जरूर इसमें का साथ देंगे बहुत शुक्रिया मेरे बड़ों का ये सच है कि जो कुछ भी हो रहा है उसका इलाज और उसका जवाब सिर्फ यह है कि हम पढ़ें अपने बच्चों को पढ़ाएं ऐसा कुछ करें के इंशायला हमारे बीच में बूरोक्रेट्स पैदा हो सके आईएस पैदा हो सके आईपीएस पैदा हो सके उसके लवाब को इलाज नहीं है मैं जानता हूँ कि वक्त बहुत कम है हमें अभी दो तीन बड़े लोगों को सुनना है लेकिन क्या करूँ दिल में ये भी है कि आपको पैसा छोड़ के और खुद पैसा जाना भी नहीं चाह रहा हूँ मेरी भी खाईश है कि मैं कुछ और सुना दू हाला कि शुरू से मैं सोच रहा था कि बहुत देर तक आपसे रूबरू रहूंगा लेकिन जो भी थोड़ा बहुत वक्त बचा है मैं कोशिश करता हूँ कि एक दो छोटी छोटी नजमों के कुछ एकाद दो बंद सुना दो आपको एक नजम सुनाना चाहे रहा हूँ फैक्ट्रियां खुल गई हैं साहब सर्टिफिकेट बांटे जा रहे हैं वो तैं करेंगे कि आप देश भक्त हैं या देश द्रोही हैं कैसे कैसे मनजर हैं या मेरी माएं बहनी बहुत बड़ी तादात में बैठी है तो एक नजम मेरी खाईश है कि मैं पढ़ूँ आपकी अदालत में मेरी आँखों में एक 18-19 साल की बेटी है शकेप साब मीडिया के सामने आके कहती है कि मैं मीडिया से इस देश से इस सिस्टम से बस इतना कहना चाहती हूँ कि अगर मेरे फ्रिज में गौ का मांस न हुआ तो क्या मेरा बाप लोटा सकोगे फोरेंसिक रिपोर्ट आ चुकी है बकरे का गोश था साजिदा की बात सच साबित हुई अब शायद ये सवाल और जायज हो जाता है मैं एक नज में पढ़ता हूँ उस बेटी की तरप से और आपसे द्वाएं मांगता हूँ बताओ मेरा बाप लोटा सकोगे पे सच की रिदा कहे रही है वो अश्कों को करके विदा कहे रही है तपकते लहू से भीगो करके दामन तपकते लहू से भीगो करके दामन ये अखलाक की साजिदा कहे रही है के भरोसा जो तूटा है इंसानियत से उसे किस तरह अप लोटा सकोगे बताओ मेरा बाप लोटा सकोगे वो गांधी के इस देश से कह रही है वो नफरत के परिवेश से कह रही है सियासत के मासूम चेहरे भी सुन लें वो राहुल से अखिलेश से कह रही है ये धर्मांध से अंध भकतों के जरिये हुआ है जो वो बाप लोटा सकोगे बताओ मेरा बाप लोटा सकोगे बताओ मेरा बाप लोटा सकोगे आखरी बंद इस नजम का पढ़ता हूँ के हवाओं की सरगोशियां कहे रही है ये सच की फरामोशियां कहे रही है दो अक्टूबर जिस दिन का हाथसा है उसके तीन दिन बाद मैं जामिया के मुशारे में था जब मैं माइक पर खड़ा हुआ तो पीछे शायर दोस्तों ने का इमरान यहां सोच समझ के पढ़ना आवाज उनके कान तक जाती है मैंने का यही तो मैं चाहता हूँ के मेरी आवाज उनके कान तक जाए मैं आखरी बंद पढ़ रहा हूँ इस नजम का हर मुद्दे पर बोलने वाले हता के चुपना होने वाले साहब क्यूं चुप हैं इस मुद्दे पर कोई तो परदादारी है कोई तो राज है मैं पढ़ता हूँ हवाओं की सरगोशियां कह रही है ये सच की फरामोशियां कह रही है हवाँ की सरगोशियां कहे रही है ये सच की फरामोशियां कहे रही है थे उस कतल में जै से खुद भी वो शामिल मेरी हिम्मत बढ़ाना अगले मिसरे पर थे उस कतल में जै से खुद भी वो शामिल ये साहब की खामोशियां कह रही है के लगा है जो भारत के दामन पे धबा बहुत बहुत दर्द में डूपके ये मिसरे कह रहा हूँ के लगा है जो भारत के दामन पे धबा ये है एक अभिशा आप लोटा सकोगे बताओ मेरा बाप लोटा सकोगे बताओ मेरा बाप लोटा सकोगे बस धाई मिनिट में आखिर में एक नजम पढ़ के जा रहा हूँ फिर इंशालला आखिर में मौका लगा तो मदरसा, फलस्तीन, पेशावर सब सुना दूँगा लेकिन एक मेरे दिल से जुड़ी है, ढाई तीन मिनिट के एक नजम आपको सुनाता हूँ आपके हाँ भी, हमारे हाँ भी पूरे हिंदुस्तान में एक अभियान शुरू है साब की पांच लाख रुपए ले लीजे और घर वापस आ जाईए दो लाख रुपए ले ले लीजे घर वापस आ जाईए मुझे हसी आती है साब ऐसे सर्फिरों की बातों पर के हंदुस्तान एक खुबसूरत सा गुलदश्टे जैसा मुल्क उसके सामाजिक ताने बाने को बर्बात करने की कोशिश में लगे हैं कुछ लोग और सब चुप हैं मैं एक बात कहता हूं साब कि दुनिया की सुपर पावर कंट्री के सुपर पावर एक शक्स के अंदर पता नहीं कहां से एक एहसास आया उसके पैरों की थिरकन पर दुनिया अर्बों डॉलर लुटा देती थी उसे सुकून नहीं मिलता था तो उसने अपने चचेरे भाई से का मुझे सुकून की तलाश है चचेरे भाई ने कहा सुकून चाहते हो तो कुरान पढ़ो उस शक्स ने कुरान पढ़ी और उसके बाद वो इसलाम में दाखिल वा उस शक्स का नाम माईकल जैक्सन था कुछ बात तो है मेरे इसलाम में कुछ बात तो है मेरे इसलाम में आप रेट लगा रहे हैं पांच लाग यहां अर्वों डॉलर ठुकरा करके लोग इसलाम में दाखिल हो रहे हैं कुछ बात तो है मरे इसलाम में कि जिस शक्स के मुक्के से दुनिया कापती थी वो शक्स सारा ग्लैमर किनारे रख करके मुहम्मद अली हो जाता है कुछ बात तो है मरे इसलाम में कि जिस शक्स के खौब से बड़े-बड़े मुक्के बाज रिंग छोड़ दिया करते थे वो शक्स पिछले दिनों माईक टैसन काबे का तवाफ करता हुआ नजर आता है कुछ बात तो है मरे इसलाम में कि यूसुफ योहाना मुहम्मद यूसुफ हो जाते हैं कुछ बात तो है मरे इसलाम में कि जिस ब्राइन लारा के बल्ले से निकले रन दुनिया की आँखे चुदिया देते थे वो सारा ग्लैमर एक किनारे रख करके हमारे आहाते में दाखिल हो जाते है कुछ बात तो है मेरे इसलाम में कि जब सुनीता विलियमस अंतरिक्ष जाती है तो उन्हें सिर्फ दो जगे रोशनी दिखाई पढ़ती है और वो दोनों जगे हैं मक्का और मदीना कुछ बात तो है मेरे इसलाम में मैं एक नजब पढ़ता हूँ ये जो सर्फिरे किस्म के लोग घरवापसी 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 इमरान एक नजब पढ़ता है कह रहा हूँ मैं ये नाप कर तोल कर जरा सुन के बता दीजेगा बहुत बड़े लोगों को आना है माइक तक उनके लिए एक जमीन बनाता हूँ मैं कह रहा हूँ मैं ये नाप कर तोल कर अपने इमा की आवाज पर बोल कर अपने इमा की आवाज पर बोल कर ख्वाब घर वापसी का जो बुनते है वो मेरी धड़कन सुने कान को खोल कर हम मुहम्मद के इसलाम की शान पर देखता हूँ कितने महबबत करते हैं आप उनसे हम मुहम्मद के इसलाम की शान पर कल भी कुर्बान थे अब भी कुर्बान है हम मुसल्मान है मेरे भारत तेरी सुने मीडिया मेरी इस बात को कि मेरे भारत तेरी आन है शान है हम तेरी सरहदों के निगहबान है हम मुसल्मान है हम मुसल्मान है हम मुसल्मान है हम मुसल्मान है पहला बंद पढ़ता हूँ इस नजम का साब के हम तो फारस अरब से भी आए नहीं हम तो फारस अरब से भी आए नहीं आँख खुली तो पड़ोस में सीतर आम चाचा थे थोड़ा और बड़ा हुआ तो पडोस में भगवती जी थे उन्होंने सर पे हांत फेरा हम तो ऐसे माहौल से निकल के आए हैं साब ऐसे माहौल में पले बढ़े हैं यो कौन लोग हैं जो जहर खोल रहे हैं समाज में के हम तो फारस अरब से भी आए नहीं तेरे अपने हैं हम तो पराए नहीं तेरे अपने हैं हम तो पराए नहीं इस तरह से सितम हम पे ढाए गए यह सितम ही तो है साब हम ट्रेनों के फर्स क्लास में सफर करते हैं हम चेहरे से मुसलमान नहीं लगते हमारे मुबाइल पर फोन आता है और हम जब जबाब में वालेकुमस्सलाम कहते हैं तो आसपास की सवारियों के चेहरों के एक्स्प्रेशन्स बताते हैं कि ये सितम ही तो है साहब बहुत बदला है वक्त बहुत बदला है वक्त हम बोर्डिंग पास लेकर के सिक्योर्टी चेक में खड़े होते हैं तो हमारा नाम पढ़ने के बाद सिक्योर्टी इंचार्ज की उंगलियों का दबाव बताता है कि मुल्के हालाद बहुत बदले हैं आँख मिलाना पड़ेगा इस हालाद से लड़ना पड़ेगा बोलना पड़ेगा क्योंकि मायूसी कुफर है हम बोलेंगे जो वक्त से आँख नहीं मिलाते हिंदुस्तान वालों वक्त उनसे बहुत बुरा इम्तहान लेता है जिन अंग्रेजों की हुकूमत में कभी सूरज नहीं डूपता था वो वक्त से आँख नहीं मिला पाए तो आज उनके राजाओं के कपड़े बैंड बाजे वाले पहनते हैं वक्त से आँख मिलाईए लड़िये बोलना पड़ेगा के हम तो फारस अरब से भी आए नहीं तेरे अपने हम तो पराए नहीं इस तरह से सितम हम पर ढ़ाए गए मुदतें हो गई मुश्कुराए नहीं मुदतें हो गई मुश्कुराए नहीं पटना, लखनव, दिल्ली गवाँ हैं हजारों इमारते, हैदराबाद सब गवाँ हैं मेरे इन मिस्रों के के मेरे पुर्खों की जागीरदारी है ये मेरा दोस्त मैशर अफ्रीदी एक शेयर कहता है कि वो चाहते हैं कि हिंदोस्तान छोड़ दे हम बताओ भूत के डर से मकान छोड़ दे हम मेरे पुर्खों की जागीरदारी है ये मेरे पुर्खों की जागीरदारी है ये मत समझना के हम लोग महमान है हम मुसल्मान है आखरी बंद पढ़ता हूं इस नजम का साब अनदीम भाई बड़ी महबतों से एक मिनट आप से और बढ़वाते वे एक बात कहता हूं मैं कभी कभी सोचता हूं साब कि ये सिस्टम ये हुकूमतें ये नफरतों की बातें करने वाले लोग आखिर हमसे क्या उम्मीदे करते हैं हमारे हाथ में शेहनाई ठमाई जाती है नितिन भाई तो हम उस्ताद बिस्मिल्ला खान बन जाते हैं हमारे हात में सरोत थमाया जाता है तो मुस्ताद अमजद अली खान बन जाते हैं। हमारे हाथ में तबला थमाया जाता है तो मुस्ताद जाकिर हुसेन बन जाते हैं हमारे हाथ में क्रिकेट का बल्ला पकड़ाया जाता है तो म्यूसुप पठान, इर्फान पठान, महम्मद शमी और जहीर खान बन जाते हैं हमारे हाथ में, हमारे हाथ में टेनिस का रैकेट पकड़ाया जाता है, तो हमारी बेटियां सानिया बन जाती हैं, हमारे हाथ में, हमारे हाथ में म्यूजिक थमाया जाता है, तो हम देश को आसकर दिलवाने वाले रह्मान हो जाते हैं, हमारे हाथ में, हमारे हाथ में साइंस द तो हो सकता है कि पाउं लडखड़ाया हो तो हम आजी मस्तान भी हो गए हो बट इट से ब्लैक जिस तरह स्पेक्ट्रम इंद्र धनुष के में बहुत सारे रंग है उसके आसपास काले रंग भी होते हैं मैं सिस्टम से हुकुमत से नफरतों की बातें करने वालों से गुजारि मैं आखरी बंद पढ़ता हूं इस नजम का घरवापसी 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 मैं नाम गिना रहा हूं दो एक तो आपके बिहार से ही आते हैं मैं नाम गिना रहा हूं हिम्मत है तो उनकी करवाई है स्वामी जी पढ़ता हूं दौाएं मांगता हूं आपसे के सब पे लागून ये बेवसी कीजिए अब एक बार ज़रा जुट जाएए तालियों से गून जाए आज ये ओडिटोरियम सब पे नहीं एडवांस पेमेंट मत दीज़े जब उन्होंने नहीं दिया तो आप क्यों दे रहे हैं सब पे लागून ये बेवसी कीजिए अपने घर की भी कुछ चौक सी कीजिए हों बो मुखतार नकवियाओं शेहनवाद पहले उनकी तो घर वाप सी कीजिए पहले उनकी तो घर वाप सी कीजिए और जाते जाते आप से इतना के के जा रहा हूं बड़ी तादात में मेरे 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 मुसलमान दोस्त यहां बैठे हैं मैं आप से गुजारिश करता हुआ यह कहता हुआ जा रहा हूं कि इस मुगालते में बिलकुल मत रहना कि तुम्हारी लड़ाई सिर्फ मुसलमान लड़ रहे हैं क्योंकि इंसाफ बचाने की आखरी उम्मीद ले करके रात के धाई बज़े सुप्रीम कोट की चोखट पर जो वकील खड़े थे उसमें एक भी मुसलमान नहीं था पहचानिए अपने इर्धगिर्द के ऐसे चहरों को सलूट करिये ऐसे चहरों को आप गुजराद गुजराद चिलाते हैं लेकिन गुजराद के मुद्दे को सच में जिसने अदालत तक ले जाने का काम किया उसका नाम तीसता सीतलवाड है और वो मुसल्मान नहीं है पहचानी ऐसे चहरों को पहचानी अपने इर्दगिर्द के ऐसे चहरों को और सलूट करिये सलूट करिये अरुन्धती रॉय को जो आपकी पैरवी करते हुए नजाने कितने किताबें लिख देती है salute करे शहीद हेमंद करकरे को जिन्होंने बताया कि दहशतगर्दी के ओर भी चेहरे हुआ करते हैं salute करे अपने इर्दिर्द के ऐसे चेहरों को salute करे संजीवभट जैसे चेहरों को जिन्होंने नोकरियों को ठोकर मारते वीए यह कहा कि नहीं हम सच बताएंगे दुनिया को कि गुजरात में क्या हुआ था सल्यूट करिये कुल्दीप नईयर को और आज सल्यूट करिये नितिन भाई जैसे शक्स को कि जो उर्दू की महबबत में इतनी देर तक आपके बीच बैठे हैं मैं सलाम करता हूँ महबबत को मैं आखरी दो मिसरे पढ़ता हूँ हमें अपने इर्दगिर्द एक ऐसा खुबसूरत हिंदुस्तान बनाना है हमारी भी जिम्मेदारी है दोस्तों उस हमारे मुल्का 85% से ज्यादा नौन मुसलिम भाई सेकुलर है हमारी पैर्वी करता है हमारे लिए लड़ता है जैन्यू क्यों उनके निसाने पर है क्योंकि जैन्यू हमारी आपकी वकालत करता है कनहिया पर क्यों देश द्रो के आरोप है क्योंकि हमारे आपके आग के लिए बोलते हैं ऐसे लोगों को मजबूत कर ये ताकत दीजिए मैं आखरी बंद पड़ता हूं हो वो मुखतार नकवियां शेह नवास पहले उनकी तो घर वापसी कीजिए और पांच दिन की हुकूमत पे इतना नशा इमरान बोलता है आपकी दौाओं के भरोसे मुझसे कहा जाता है डरा करो इमरान अपना तेवर नरम कर लो सिक्योर्टी में नहीं चलते हो तब मैं उनसे कहता हूं कि महबत कौन करता है सियासत कौन करता है मुझे मालूम है मेरी हिफाज़त कौन करता है मुझे मालूम है मेरी हिफाज़त कौन करता है हमी ने लाज रखी है बुजर्गों की यहावरना सभी टुकडों पे पलते हैं बगावत कौन करता है के पांच दिन की हकूमत बे इतना नशा आठ सो साल बोल रहा है आपका आपकी तारीख बोल रही है इन दो मिस्रों में एक एक हाथ को कसम देता हूँ मेरा दामन दौाओं से भर के विदा करना के पांच दिन की हकूमत पे इतना नशा हम तो वो हैं जो सभीयों से सुल्तान है हम सल्मान है बहुत शुक्रिया अजनात